तो आज मैंने किया है अपने ओपर लोटेस का रेडियन गोल्ड फेशियल और मैं उसे के बारे में आपको बताने वाली हूं और मैं अपने ओपर आपको step by step करके भी दिखाने वाली हूं इस वीडियो में चलते हैं करके देखते हैं फेशियल Hello everyone my name is Priyanka and I am a professional makeup artist, hair designer and beauty expert अज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूं कि घर पर बैठे हम अपनी कैसे skin care कर सकते हैं और घर बैठे budget friendly facial तो जैसे कि मैंने अपने लास्ट वीडियो में नायका प्रिंग फ्राइडे होल वीडियो में दिखाया था कि मैंने अपने लिए काफे प्रोडेक्ट ओडर किया था उसमें से था मेरा ये lotus का radiant gold facial kit तो आज मैं इसी का demo करके बताने वाली हूं और इसका genuine डिब्यो देने वाली हूं कि कैसा है ये facial in fact मैं ये facial first time यूज कर रही हूं इससे बहले मैंने lotus professional के range यूज किये हैं जो कि मुझे काफी अच्छा और effective लगा है और ये मैंने नाइका फ्राइडे सेल में 50% डस्कांट पर चेज किया था तो मुझे ये काफी reasonable पढ़ गया था इसका price है 1250 और इसमें almost 8-10 facials हो जाते हैं इचे steps भी लिखा हुआ है और इंफेक्ट सभी containers पे 123 करके लिखा हुआ है ताकि accordingly आप फॉलो करते हुआ कर सकते हैं तो मैं इसको open लेकर लिखाती हूँ ये है lotus facial और इस पे number wise लिखा हूँ step 1 cleansing and scrubbing step 2 radiant gold gel step 3 massage cream and step 4 mask start करने से पहले में दिखाती हूँ कैसे मैंने सब कुछ प्रपेर कर लिया है दो बावल में water ले लिया है देन मुझे ताल की जूरत पड़ेगी टाल रख लिया है मैं मसाज में evion का vitamin e capsule यूज करने वाली हूँ तो मैंने ये भी रख लिया है जैसे कि मैंने बताया है कि इसमें चारी स्टेप था तो जो मेरा प्रीवेस लोटस का गोल चीन फेशल था उसमें से मैंने ले लिया है तो सबसे पहले हम अपना फ्रीज करते हैं कि अज़कल कोवीट की वजए से बहुत कम लोग बाहर जाना पसंद करते हैं कि हरकिसी को डर है कि बाहर जाएंगे कि प्लेस में या फिर मारेकिक में जाकि हम ना जाएं तो आज कर बहुत रियर केस में कोई सलों जारा रहा है कुछ अमेर्जन्सी है या फर घर पे कुछ फॉंक्शन है तो ही जाते हैं और मेक्सिमम लेटी जो हैं वह घर पे अपनी पसंद कर रही है तो उनके लिए यह वीडियो काफी हेलफुल रहे और इतना कुछ मुश्किल भी नहीं है घर पर करना एली रूटीन में अपने क्यार में एड़ कर सकते हैं अब मैं करने जा रही हूं स्क्रब तो यह क्रीम बेजड है तो यह बहुत ज्यादा ओईली या फिर एक्ने प्रोन वाली स्किन के लिए नहीं है स्क्रबिंग तो हमको मेक्सिमं तू तू फाइव मिनट्स करना चाहिए और बहुत ही सॉफ्ट हैं से स्क्रबिंग करनी होती है भी सिर्फ सर्कुलन वोशन में ज्यादा प्रेशर नहीं देना है और स्क्रब हम आइज के ऊपर या फिर आइज के सराउंडिंग थोड़ा सा वाइड करते हैं ताकि स्क्रब आइज में ना चला जाए इससे इडिटेशन भी और आइज में आइज से पानी निकलना शुरू हो जाएगा आइज में आइज में आइज से रिंस कर लो अच्छे से इस वेडिटेशन टूल काल ब्लेकेट रमूवर जो कि मैं अपना ब्लेकेट रमूवर करना स्टाट कर रही हूं मेरे नोस के सराउंडिंग और चिन पर होते हैं अब हाव या स्टेप तभी यूज करो अगर आपको आतार करना स्टाट कर लिया है सलोली प्रेस टाउं साथ स्टार्च करने से पहले अच्छे से पेस क्लीन कर लें ताकि एक भी स्क्रब पार्टिकल ना रहा जाए पेस पेस पेसिए मैं इटामिन ए कापसूल ले लिया है साथ में ये जैल ले रही हूं ये पेशिया सब्सकिन टाइप के लिए अच्छा है ये नॉर्मल टो ड्राय स्किन वाले भी कर सकते हैं उनको भी काफी अच्छा सूट करेगा बिकर इसमें जैल भी है और क्रीम भी है तो जितने भी जैल इसमें वह में सिम्मम नॉमर इन्फेक्ट ओली नॉमल थो भी चलता है इम इन चुट करता है और जितना क्रीम बेज्ट होता है और गुट फोर नॉमल टो ड्राय स्किन टाइप सो यह अगर किसी की बहुत ज्यादा ओली है तो आप क्रीम वाले स्टैप कर सकते हैं और सर जै और जाए है तो जयल मिनिममम यूज करूँ और जैसे कि मेने कैप्सुल ले लिया है विटमीनी की तो ड्राइ के लिए क्रीम के साथ कैप्सुल और यूजकर लो जए से नरिश हो जाया स्कीन और ड्राइनस दूर हो जाया अगर आप प्रोफेशनल नहीं है और आप अपना सेल फेशल कर रहें और आप लोग घर पे भी अगर कभी करते हैं अपना फेशल तो मैं आपको बता दो कि हम जितनी भी स्टेप्स करते हैं फेशल में कि सारे स्टेप्स आप सर्कुलर मोशन में और अबड़ करें लेक दिस हमको जायर के निए प्रशाज फाइव तो सेविन मैंट्स तक करते रहना है या फिर जब तक यह अच्छा से स्किन में अब्सॉब ना हुचा तब तक हमको इसकी मसाज करने हैं जितना इच्छा से स्किन नारिश हो जाएगी मैं ले रहे हूं क्रीम कि इसका थर्ड स्टेप है और आप क्रीम जेल या स्क्रब उतना ही ले जितना आपको लगता है कि फेस के लिए सफिशेंट है हम बहुत ज्यादा बर बर के लेकर और फेस पर अपलाई कर लें उसके कुछ यूज रही है हमको फे में अबसॉर्ब कर सको बहुत से लोग मसाज करने के बाद सब जो भी हमें प्रडिक्ट स्किन पर लगाया होता है जैल या क्रीम वाश कर देते हैं या स्पॉन से क्लीन कर तो इसको फेसे क्रीम को वाइप नहीं करना चाहिए और इसके ओपर ही पैग लगा लो तो इसको और अच्छा रिजर्व डाएगा तो इसस फोर्थ इन फाइनल स्टेप फेस मास्क ले रही हो और इसको रच से थोड़ा से इसको मिक्स कर रही हो मैंने पेस मास्क लगा लिया है मैं अच वेट करना है इसको ड्राइव होने के लिए पहले ही अपने बालों में उइलिंग कर ली थी तो अब मैं मास्क उतार के हैड वाश करके फिन मैं आपको इसका रिजर्व बताते हूं कि कैसा रा इसका रिजर्व कि आप अपने प्रीज को अच्छे से इनके काफी ट्राइव स्कीन होती है उनको राइनस फील होता है कि एसके पास किन को अच्छे से मौस्टराइव करना वह बहुत जरूरी होता है और अगर आप फेश्य करके एक दम से कहीं बाहर जा रहे हैं तो मेक शूर कि आप अपने स्कीन पे संस्क्रीन लोशन अच्छे से अप्लाइ कर लो जो संस्क्रीन है वह स्केट गार्ड हमारे स्कीन को प्रोटेक्ट करते हैं आफकर फेशल एफेक्ट इस अ वेरी गूड फेशल इसे काफी मेरी टानिंग रमूव हुई है और फेसे काफी ग्लोई दग दगा है और मुझे कोई इचिंग हुई है ना कोई इरिटेशन हुआ है और मेरे फेस पे कोई रडनेस या कुछ भी नहीं है तो मेरे लिए तो यह फेशल काफी अच्छा रहा एं इंफेक्ट यह फेशल सभी स्कीन टाइप को सूट करेगा जितना मैंने इसके टेक्स्चर से इसको समझ अच्छा रहे है और जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था यह 1250 का फेशल कित है बाट यह मिला है तो मुझे तो यह बहुत रीजनेबल पड़ा है और इसमें अराम से 8-10 फेशल हो सकते हैं और आपको यह 1000-1050 तक अराम से मिल जाएगा आपको 1000 का यह कित पड़ा है और 10 फेशल हो रहे है तो यह आपको अपको 100 रुपीज पर फेशल कोस्ट करता है और आप इसको घर पर ट्राइ कर सकते हैं आप इसको ट्राइ करो और आप मुझे बताओ कमेंट करके कि आपको कैसा लगए फेशल अगर यह वीडियो आप इसके लिए भी हज़फुल हो सकता है तो उनके साथ भी शेयर कर देना यह वीडियो और नेक्स्ट आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए उसके लिए आप कमेंट करके मुझे बताइए और आइल ट्राइ कि मैं उस टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो बैना हूं देन बाइ तेक क्यर